स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप SACCHI KHABRE पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
समझ सकते हैं सर। सर, आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए स्मार्टफोन की बात तो कही माननीय वित्त मंत्री जी ने, लेकिन उन्हें शायद ये मालूम नहीं कि पूरे देश में आंगनवाड़ी वर्कर्स कितना एजिटेट कर रही हैं। सर, एक स्मार्टफोन देने से उनकी समस्याओं का हल नहीं होगा। वो इतना काम करती हैं। हाँ जी जी, सैलरी मांग जो मांगती हैं, जो बढ़ावा उनको देना चाहिए, वो काम करने से नहीं डरती, कोई महिला काम करने से नहीं डरती। और आंगनवाड़ी वर्कर्स इतना काम करती हैं, लेकिन उनके काम के मुकाबले उनको सैलरी नहीं मिलती है सर। और हम जब महिलाओं की बढ़ोतरी की बात करते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ, पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं, और जो ये आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं लाखों लाखों, इनकी पीड़ा को हम समझ नहीं पाते हैं। तो ये कौन सा महिलाओं का सशक्तिकरण होगा जो आंगनवाड़ी वर्कर्स महिलाओं की, बेटियों की सशक्तिकरण के लिए काम करती हैं, उनका अपना सशक्तिकरण हो नहीं रहा, तो ये कैसे महिलाएं आगे बढ़ेंगी सर? सर, एग्रीकल्चर समझ सकते हैं सर। सर, आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए स्मार्टफोन की बात तो कही माननीय वित्त मंत्री जी ने, लेकिन उन्हें शायद ये मालूम नहीं कि पूरे देश में आंगनवाड़ी वर्कर्स कितना एजिटेट कर रही हैं। सर, एक स्मार्टफोन देने से उनकी समस्याओं का हल नहीं होगा। वो इतना काम करती हैं। हाँ जी जी, सैलरी मांग जो मांगती हैं, जो बढ़ावा उनको देना चाहिए, वो काम करने से नहीं डरती, कोई महिला काम करने से नहीं डरती। और आंगनवाड़ी वर्कर्स इतना काम करती हैं, लेकिन उनके काम के मुकाबले उनको सैलरी नहीं मिलती है सर। और हम जब महिलाओं की बढ़ोतरी की बात करते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ, पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं, और जो ये आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं लाखों लाखों, इनकी पीड़ा को हम समझ नहीं पाते हैं। तो ये कौन सा महिलाओं का सशक्तिकरण होगा जो आंगनवाड़ी वर्कर्स महिलाओं की, बेटियों की सशक्तिकरण के लिए काम करती हैं, उनका अपना सशक्तिकरण हो नहीं रहा, तो ये कैसे महिलाएं आगे बढ़ेंगी सर? सर, एग्रीकल्चर।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने all India anganwadi news channel के आज सुबह की SACCHI KHABAR में। और उम्मीद करूंगा दोस्तों आप सभी भाई बहन इस वीडियो को आज ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही जरूरी हो जाता है। मीडिया हो या फिर सोशल मीडिया हो, आंगनबाड़ी बहनों की आवाज उठती रहनी चाहिए, उनकी समस्याएं लोगों के पास जाती रहनी चाहिए। इससे पता चलेगा सरकार हो या अधिकारी हो या विभागीय अधिकारी हो, उनको ये एहसास होना जरूरी है कि आंगनबाड़ी किस समस्याओं से जूझ रही है।
और उनको सरकार आज के समय में क्या दे रही है। तो यहां पर जिस तरीके से राज्यसभा यानी कि हरियाणा में बताया जा रहा है, आज राज्यसभा में हरियाणा से है कांग्रेस की सांसद थी कुमारी शैलजा जी। तो कुमारी शैलजा जो हरियाणा में है और कांग्रेस पार्टी से हैं, उन्होंने राज्यसभा में आवाज लगाई थी और वो भी समस्त अपने पूरे देश की समस्त राज्यों की आंगनबाड़ी बहनों के लिए। आप देख सकते हैं देश भर की आंगनबाड़ी बहनों को लेकर के उन्होंने आवाज लगाई थी, लिखा हुआ है आंगनबाड़ी वर्करों की पीड़ा को उन्होंने उठाया है और उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि वित्त मंत्री आंगनबाड़ी वर्करों को स्मार्टफोन देने की बात करती हैं, लेकिन उनकी मुख्य समस्या मानदेय पर सरकार कोई भी विचार नहीं कर रही है। आप भी देखिए कि किस तरीके से उन्होंने आंगनबाड़ी वर्करों की समस्याओं को उठाया है। और वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोग शेयर करें और अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए लिंक पर जो है क्लिक करके वेबसाइट पर जा सकते हैं। आंगनबाड़ी उत्तर प्रदेश के नाम से हमारे एक भाई हैं या बहन है, कोई भी ग्रुप चला रहा है यानी कि फेसबुक पेज, तो उस पर मैं जुड़ा हुआ हूं उनके ग्रुप में, तो वहां से उन्होंने ये जानकारी डाल रखी है और उससे भी ज्यादा हमारे पास कई वीडियो भी व्हाट्सएप के जरिए यही इसी तरीके से भेजे गए हैं। सुनील भाई जी ने भी इसी तरह के वीडियो और खबरें डाली हैं, तो खबर सच्ची है और अच्छी है। उम्मीद करता हूं ऐसे सब सभी लोग आवाज उठाएंगे, कोई भी सांसद हो, हर जगह से यदि आंगनबाड़ी के मुद्दे को लेकर के हर राज्यों से आवाज उठाई जाए तो शायद मेरे ख्याल से आंगनबाड़ी की समस्याएं जो मानदेय की हैं, जिसके लिए आंगनबाड़ी रात दिन जो है बाहर पड़ी रहती हैं, महीनों धरना करती हैं, तीन तीन महीने, उसके बावजूद कभी पुलिस वाले लाठियां बरसाते हैं तो कभी कुछ होता है। तो ऐसे में ये तमाम समस्याएं जो आंगनबाड़ी बहनें बेचारी झेल रही हैं, उनसे उनको मुक्ति मिल जाएगी यदि सांसद महोदय इसी तरीके से हर जगह हर कोई आवाज उठाए आंगनबाड़ी को लेकर के। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को चाहिए, हमारे यूनियनों को एक मैसेज है, संदेश है, आप सब भाई बहनों या यूनियन वाले भाई बहनों, आप लोग यदि प्रयास करें कि सांसद और विधायकों को पकड़ें और उनको अपनी समस्याएं बार बार बताएं, उनसे बस एक ही अपील करें कि हमें आपकी सिर्फ आश्वासन नहीं चाहिए, आप जो है मुद्दों को उठाएं, भवन में जाकर के आप मुद्दों को उठाएं, चाहे लोकसभा में आवाज लगा सकते हैं जिस लायक हैं आप, या राज्यसभा में, तो जहां पर भी आप बैठते हैं वहां पर कम से कम आवाज लगाएं। दोनों सदनों में जब आवाज लगनी स्टार्ट हो जाएगी तो आंगनबाड़ी की समस्याओं पर हर मीडिया चैनल की कवरेज होगी, क्योंकि वो एक ऐसा मंच होता है जहां पर काफी सारे लोग देखते हैं, टीवी पर आएंगे तो हर एक चीजें ऐसी हैं जहां पर आप सही ढंग से कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से इन चीजों पर कोई विचार नहीं करना चाहता और विधायकों हो या सांसदों, इनके पास जाने से वो लोग कम जाते हैं और यहाँ पर अधिकारियों को जो है धरने के माध्यम से कहते हैं, मुख्यमंत्री से मिलते हैं, जबकि हर कोई जानता है जब जब चुनाव आते हैं तब तक मुख्यमंत्री से मिलना, वो फिर कहेंगे हम ये देंगे वो देंगे, उसके बाद में वो देते कुछ नहीं है, समस्या बनी रहती है। क्योंकि यानी कि नेता कोई नहीं चाहता कि आंगनबाड़ी की समस्या सॉल्व हो, और ना तो वो भी चाहेगा जो संसद भवन में बैठ करके आवाज लगाते हो। बहुत से लोग होंगे जो नहीं चाहेंगे, बहुत से लोग होंगे जो चाहेंगे, लेकिन जो नहीं चाहेंगे उनका कारण भी यही है क्योंकि उनको इससे कोई लेना देना नहीं, उनके पास कुछ उसको लेकर के कुछ लाभ नहीं होगा, तमाम ऐसे कारण है। या फिर जनता की आवाज को आप जानते कहने के लिए तो हर कोई कहता है मैं उठाता हूं, मैं उठाता हूं, लेकिन उठाता कोई नहीं है। तो यहां पर यदि आवाज आंगनबाड़ी की उठाना शुरू कर दे हर कोई, तो यहां पर समस्या जल्दी सॉल्व हो जाए। और मेरे ख्याल से यदि आप लोग आग्रह करें कि आप कम से कम बस बोलिए वहां पर जाकर के, हो या ना हो उससे हमें लेना देना नहीं है कि बढ़े या ना बढ़े, लेकिन आपका प्रथम कर्तव्य है कि आप संसद भवन में आवाज लगाएं। जैसे हमारी कांग्रेस की सांसद हैं कुमारी शैलजा जी, तो उन्होंने लगाई। ऐसे यदि हर कोई आवाज उठाता रहेगा, डुमरियागंज से भी थे आपके एक सांसद जी उत्तर प्रदेश में, तो उन्होंने भी आवाज लगाई थी। यदि इसी तरीके से हर कोई बोलता रहेगा तो आंगनबाड़ी की समस्याएं चर्चाओं में रहेंगी। तो ये दो मिनट का खेल जो है, यानी कि दो दिन का खेल एक ही दिन में खत्म हो जाएगा, जिस चीज को लेकर के आप लोग देखते रहते हैं, आए दिन धरने होते हैं। तो यहां पर उम्मीद करते हैं हर कोई। तो दोस्तों इन चीजों को लेकर के आप सब लोग इस वीडियो को भी अधिक से अधिक शेयर करें और उम्मीद करें और सभी भाई बहन प्रयास करें यूनियन वाले कि आप सब लोग जो इस तरीके से आवाज लगवाना शुरू कर दें। और यदि आवाज लगनी स्टार्ट हो जाएगी ना, तो मेरे ख्याल से समस्याएं जल्दी से जल्दी सॉल्व की जा सकती हैं और बिना आंगनबाड़ी बहनों को नुकसान पहुंचाए। क्योंकि धरना होता है तो आंगनबाड़ी के पैसे की हानि होती है और साथ ही साथ उन पर कभी ना कभी सेवा समाप्ति होती है, मानदेय कटता है, ऐसे सारे मुद्दे, और कभी कभी उनको लाठियों से मार भी खानी पड़ती है। तो ये सब कुछ अत्याचार नहीं होंगे यदि इस तरह से आवाज उठाई जाए और वहां पर कुछ ना कुछ फैसले लिए जाएं। एक आध उठाएंगे तो उनसे समस्याओं का समाधान नहीं होगा। यदि ज्यादा भारी मात्रा में हर कोई ऐसे ही प्रयास करता रहेगा तो ये मुद्दा आंगनबाड़ी का बना रहेगा सरकार के सामने और उनकी नजर भी आंगनबाड़ी पर जाएगी और कहीं ना कहीं उनको आभास भी होगा। लगभग तीस लाख की संख्या में जो आंगनबाड़ी सेविका सहायिका हैं, तो इनकी हमें स्थिति भी दुरुस्त करनी है। तो कहीं ना कहीं आप लोग जिस तरीके से मैं आप लोगों से कह रहा हूं, शायद आप लोगों की समझ में आ रहा हो, ये कोर्ट के चक्कर लगाना, ये सब कुछ करना, मैटर डालना, इन सब में आपको जीत नहीं मिलने वाली। जीत का एक सिंपल और आसान तरीका ये है मेरे ख्याल से कि इस तरीके से यदि आवाज लगानी शुरू हो जाए और हर कोई आवाज लगाए तो संसद भवन में जब आवाज गूंजती ही रहेगी बार बार, तो ऐसे मुद्दों पर सरकार चर्चा जरूर करेगी। और यहां पर आप सभी भाई बहनों के जो आवाजें हैं वो एक बड़े सोर्स के माध्यम से भी इधर उधर वायरल हो सकती हैं। तो आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आज की सलाह कैसी लगी, आप सब भाई बहन बताना बिल्कुल भी मत भूलिए। और उम्मीद करिए कि इन सब चीजों का प्रयास आगे बढ़ता रहे, सिलसिला जारी रहे और हमारे यूनियन वाले सही दिशा में जो प्रयास करें। बार बार धरना करने के लिए कहना, उसके बाद कैंसिल करना, फिर करना, कर, कैंसिल करना, ये सब आप कब तक करते रहेंगे और कब तक जो है ऐसे आंगनबाड़ी से कहते रहेंगे कि ये सरकार ऐसी है, ये सरकार वैसी है और इन सब चीजों, क्योंकि सरकारें हमने सभी देख ली, हर सरकार एक ही जैसी है। जब विपक्ष में होते हैं तो मुद्दों को वो कहते हैं कि ये सरकार कुछ नहीं कर रही, हमारी सरकार आएगी हम करेंगे। ये हर सरकार का अपना रोना होता है, हमें लाइए हम ये कर, ये सब कुछ कर देंगे। लेकिन जब वो सत्ता में आ जाते हैं तब वो गूंगे बहरे बन जाते हैं। तब विपक्ष में जो आ जाता है सरकार वो कहता है ये कुछ नहीं करेंगे, हमारा पास कुछ होता तो हम दे देते। जबकि हमने सभी सावन देख लिए एक तरीके के, हर एक पार्टी को भी देख लिया, हर एक राज्य में हर सभी एक जैसे हैं, समस्याओं को उठाना कोई नहीं चाहता। एक आध जो मुख्यमंत्री अच्छे होते हैं वो प्रयास करते रहते हैं और उन्होंने काफी राज्यों में कुछ दिया भी है, तो उन लोगों से ही आप लोगों को उम्मीद रखनी भी चाहिए। और वहां पर आंगनबाड़ी की मेहनत भी जुड़ी होती है, क्योंकि वो उस मेहनत को लेकर के जो उनके पास मिला है, जिसे दिल्ली को ही ले ले, वहां पर भी एक लंबा धरना संघर्ष बहनों के द्वारा, यूनियन के द्वारा किया गया था, उसी के चक्कर में दिल्ली में मानदेय बढ़ा था। ऐसे ही तमाम राज्यों की अपनी अपनी कहानियां होंगी, तो इन सब चीजों को नजरअंदाज बिल्कुल मत करिए। सच्चाई जो है उसको आगे लाइए और कबूल करिए कि हाँ ये सब कुछ है। बाकी हमारा यही मानना है कोर्ट के चक्कर लगाने से भी कुछ नहीं होगा। कोर्ट में आप जाएंगे तो सरकार से पंगे ले रहे हैं और उसका पूरा खर्च कौन वहन करेगा? आंगनबाड़ी के कंधों पर वैसे भी इतना बोझ है, उनसे आप वसूलियां स्टार्ट करेंगे तो मेरे ख्याल से यह भी गलत होगा। और यदि यूनियन वाले सक्षम हैं अपनी जेब से पैसा खर्च करने को लेकर के तो आप प्रयास कर सकते हैं, और वरना आंगनबाड़ी उनसे ले सकते हैं जो देने में अपने आप से सक्षम है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा होता नहीं है। जब जब धरना होता है तब तक जबरदस्ती भी आंगनबाड़ी से वसूलियां की जाती हैं। बस यही दुख की बात है। बाकी धरने में पैसा खर्च होता है, मैं भी जानता हूं, सब कुछ सामान सब कुछ जो है अरेंज करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर यदि उन बहनों को छोड़ दिया जाए जो गरीब हैं, लाचार हैं, तो यहाँ पर उनका सहयोग ही काफी है और बाकी बहनें जो सक्षम है उनसे मदद ली जा सके तो ये अच्छा एक प्रयास होगा। और वहीं पर कहना चाहूंगा माननीय हमारी कुमारी शैलजा जी को धन्यवाद। आप सब भाई बहन क्या सोचते हैं इस वीडियो को लेकर के अपनी कमेंट बॉक्स में राय जरूर देना। और बाकी हमारा फर्ज है आवाज लगाना, जो हो रहा है उसको दिखाते रहना, आपकी आवाज को मीडिया में, सोशल मीडिया में बनाए रखना। तो उन चीजों पर हम आगे बढ़ रहे हैं। बाकी क्या होता है क्या नहीं होता है वो तो सरकारों पर डिपेंड करता है। हमारा यही मानना है कि आप लोग प्रयास करना बंद मत करिए और सभी यूनियन के भाई बहन और हमारी आंगनबाड़ी वर्कर, आप यदि एक सिंपल रास्ता अपनाएं जो कि ऐसा है कि इन विधायकों को पकड़ें, सांसदों को पकड़ें, उनसे कहें कि आप जो है संसद भवनों में आवाज बैठ करके हमारे लिए कम से कम लगा सकते हैं। यदि हमारे पास वोट के लिए आप आते हैं, कहते हैं वोट दीजिए, तो पहले आप वहां पर आवाज उठाएं। यदि आवाज नहीं उठा सकते हैं हमारे हम चीजों को लेकर के, तो हम वोट आपको कैसे दें। यहां पर समस्या सिर्फ यही नहीं है, हर जगह हर वो लोग अपनी आवाज को इसी तरीके से रखें तो शायद कुछ विचार आगे आने वाले समय में किया जा सके, क्योंकि जिस चीज की चर्चाएं ही नहीं होती हैं तो उस पर समाधान ही नहीं होता है। ये तो एक प्रथम चीज होती है जिसको आप लोगों को समझना बहुत ही जरूरी है। इसी वजह से हमें डेली वीडियो लाना पड़ता है, वरना मैं डेली वीडियो ना लाऊं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो आपके काम की नहीं होती, फिर भी मुझे दिखाना पड़ता है ताकि आप डेली हमसे जुड़े रहें, बने रहें खबरों में, अपनी आवाजों में, कि पता नहीं किस दिन क्या हो जाए और वहां पर आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को आपके पास पहुंचाना जरूरी हो जाए। तो ऐसे में हमें वीडियो लाने पड़ते हैं, आप लोग बने रहते हैं, तो आपका प्यार बना रहता है, वही विश्वास बना रहता है। इन चीजों को यदि आप बेहतर ढंग से समझेंगे तो आपको एहसास होगा कि हमारा काम भी कितना जो है मेहनत भरा है कि हम सुबह से शाम तक आप लोगों के लिए जो है जुटे रहते हैं। तो यहाँ पर उम्मीद करते हैं आप सबको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और आप सब भाई बहन इस वीडियो को शेयर भी करेंगे। और उम्मीद करिए कि आने वाले समय में सरकारें कुछ तो विचार करें आंगनबाड़ी की समस्याओं को लेकर के। ये स्मार्टफोन दे देने से कुछ भी समस्या सॉल्व नहीं होती, स्मार्टफोन की अपनी ही अलग कहानी है, इसमें रिचार्ज भी आंगनबाड़ी करवाएं और यहाँ पर फोन खो जाए तो आंगनबाड़ी के खाते से ही पैसे सरकार काट लें। और वित्त मंत्री जी जिस तरह से बड़े बड़े बोलबाले दे गए उसके बारे में मैं समय समय पर आप लोगों को हर एक जानकारी सच्चाई से बताता रहता हूं आपके सामने।
आपके साथ क्या गलत हो रहा है। मैं आपको आईना दिखा रहा हूं, आप लोग यदि देख करके भी ना समझे तो ये मेरा प्रयास बेकार जाएगा। तो ऐसे में आप लोग भाई बहन जो समझते हैं, जागरूकता आपके अंदर है, तो आप लोग कम से कम वीडियो को शेयर करवाएं और वीडियो को जो है अधिक से अधिक बहनों को चैनल से जोड़ने का भी प्रयास करें, ताकत को बढ़ाएं ऑल इंडिया की, क्योंकि यहाँ पर हम खुलकर के आवाज लगाते हैं और उस आवाज में सच्चाई होती है और हर एक सच्चाई को मैं समय पर आपके सामने रखता हूं। चाहे आपका बजट आए, बजट में यदि लॉलीपॉप मिल रहा हो तो उसका भी हम खुल करके खुलासा करते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आ गया होगा, आप सब भाई बहन लाइक कर देंगे और अब आप सब भाई बहन वीडियो को शेयर भी कर देंगे व्हाट्सएप और फेसबुक पर। धन्यवाद।